बच्चों, हमारे आसपास अनेक प्रकार की लिविंग एंड नॉन लिविंग, सजीव और निर्जीव दोनों प्रकार की वस्तुएँ पाई जाती हैं। सजीवों में ट्रीज, प्लांट्स, पेड़, पौधे, छोटे बड़े आकार के जीव, जंतु इत्यादि पाए जाते हैं। जबकि निर्जीवों में नॉन लिविंग्स घर, हाउस, मेज, टेबल, कुर्सी, चेयर, किताबें, बुक्स इत्यादि होती हैं। हर वस्तु सजीव हो या निर्जीव, लिविंग और नॉन लिविंग, छोटी छोटी इकाइयों यानी यूनिट्स के मिलने से बनती है। In this chapter we will learn about the basic structural units of an organ. इस अध्याय में हम अंगों की संरचनात्मक मूलभूत इकाई के बारे में जानेंगे। As you know that we assembles bricks one by one to make a building. आप जानते हैं हम एक एक ईंट को जोड़कर घर बनाते हैं। Similarly cells are assembled to make the body of every organism. उसी प्रकार विभिन्न कोशिकाएँ एक दूसरे से जुड़कर प्रत्येक सजीव के शरीर का निर्माण करती हैं। डिस्कवरी ऑफ द cell, कोशिका की खोज। Robert Hooke in 1665 observed slices of cork under a simple magnifying device. Robert Hooke ने लगभग 1665 में कॉर्क के स्लाइस का सामान्य आवर्धक यंत्र यानी लेंस की सहायता से अध्ययन किया। Cork is a part of the bark of a tree. Cork पेड़ की छाल का एक भाग होता है। He took thin slices of cork and observed them under a microscope. उसने कॉर्क की पतली स्लाइस ली और सूक्ष्मदर्शी के नीचे उनको ध्यान से देखा। He noticed partitioned boxes और compartments in the cork slice. उसने कॉर्क की स्लाइस में अनेक कोष्ठयुक्त अथवा विभाजित बक्से देखे, बंटे हुए बॉक्स देखे। These boxes appeared like a honeycomb. ये बक्से मधुमक्खी के छत्ते जैसे दिखाई दिए। He also noticed that one box was separated from the other by a wall और पार्टीशन। उसने ये भी देखा कि एक कोष्ठ अथवा बॉक्स दूसरे से एक दीवार या विभाजन पट्टी द्वारा अलग था। Hooke coined the term cell for each box. Hooke ने प्रत्येक कोष्ठ को कोशिका का नाम दिया।
So we can say the cell was discovered by the Robert Hooke. इसलिए हम कह सकते हैं कि कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की। The cells those Hooke observed were actually dead cells. At that time improved microscopes और latest technology was not available. Cells of living organisms could be observed only after the discovery of improved microscopes. सजीवों की जीवित कोशिकाओं को अत्याधुनिक सूक्ष्मदर्शी की खोज के बाद ही देखा जा सका। The smallest unit of the body of living organism is known as cell, और in other words you can say cells are the basic structural units of living organism. सजीवों के शरीर की सूक्ष्मतम इकाई को कोशिका कहते हैं, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कोशिका सजीवों के शरीर की मूलभूत संरचनात्मक इकाई है जिससे ये शरीर बनते हैं।
Smaller animals has cells as basic unit. छोटे जानवरों की मूलभूत संरचनात्मक इकाई कोशिका है। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए रैट, चूहा, रैबिट, खरगोश, पैरट, तोता इत्यादि। Similarly big animals are also made up of cells. इसी तरह बड़े जानवर भी कोशिकाओं से ही बने हैं। फॉर एग्जाम्पल एलिफेंट, हाथी, जिराफ, टाइगर, ब्लू व्हेल, नीली व्हेल इत्यादि। Hen's egg is a single cell which we can see with our naked eyes. मुर्गी का अंडा एक एकल कोशिका है जिसे हम अपनी नंगी आंखों से भी देख सकते हैं। आइए microscope की सहायता से एक कोशिका को देखने का प्रयास करते हैं और जानते हैं कि ये कैसी दिखाई देती है।
ये microscope है। इस ट्यूब के ऊपर आई पीस है जिसकी सहायता से हम स्लाइड्स को देखते हैं। ये 10 गुणा, 15 गुणा या 20 गुणा जूम कर सकता है। ये नॉब लेंस को फोकस करने के लिए, जिससे लेंस ऊपर नीचे होता है। निचला नॉब फाइन फोकस करने के लिए। ये है ऑब्जेक्टिव लेंस जिसके नीचे क्लैंप से कसी हुई स्लाइड्स रखते हैं। और ये है लाइट इल्यूमिनेटर जो स्लाइड्स के लिए उचित प्रकाश की व्यवस्था करता है। कोशिका के मूल संघटकों को देखने के लिए एक प्याज लें, इसकी ऊपर की गुलाबी परत को हटा दें, जिससे आपको इसकी छोटी पतली सी झिल्ली मिल जाएगी।
प्याज की झिल्ली को कांच की स्लाइड पर रख लें और इसे सूक्ष्मदर्शी के नीचे देखें। प्याज की झिल्ली में आपको ईंट की दीवारों की तरह कोशिकाएं नजर आ रही हैं।
Over the hills and far from art, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.